आज हम लोग शुरू करेंगे, अभ्यास चलेगा और अभी तक जो है कि शेष वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। और जो कि आपका चैप्टर नंबर सत्ताईस चल रहा है, त्रिकोणमिति फलनों के आपका मान है। त्रिकोणमिति फलनों का जो है कि मान हम लोग कैसे फाइंड करते हैं, कुछ इसमें हम लोग एग्जाम्पल जो है कि हम लोग बेसिक समझे थे और बेसिक वाले वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर जो है कि आपको वहाँ पर जो है कि आपको वीडियो वहाँ पर मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, जाकर आप वहाँ से भी देख सकते हैं। क्योंकि जब तक उसको उस जब तक जो है कि आप इसमें इसमें जो है कि आप समझेंगे नहीं तब तक आपका जो है कि चैप्टर में जो है क्लियर होगा नहीं कैसे हम लोग सोल्यूशन करेंगे। क्योंकि इसमें हम लोग मान फाइंड करने के लिए हम लोग सीखे थे इसके पिछले वाले वीडियो में, और ये जो आपका महत्वपूर्ण तथ्य है इन्हीं से जो है कि मान हम लोग का फाइंड किया जाता है। और सबसे पहले इसमें हम लोग समझे थे कि टर्निंग और नो टर्निंग किसमें हो, कितने किसमें किसमें होते हैं, महत्वपूर्ण तथ्य आपका क्या क्या है और टर्निंग अनुपात आपके कितने होते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग शुरू करते हैं चैप्टर को, यानी कि अभ्यास आपका शुरू किया जाएगा। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं अभ्यास को कि अभ्यास का जो एक सोल्यूशन कैसे किया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं हम लोग प्रश्न नंबर एक से। ठीक है, प्रश्न नंबर एक आपका है क्या, कह रहा है कि साइन तीन सौ बयासी सही एक बटा में दो डिग्री का मान है। साइन तीन सौ बयासी आपसे पूछ रहा है कि साइन तीन सौ बयासी सही एक बटा में कितना, दो डिग्री का मान आपका कितना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं तीन सौ बयासी जो है 360 से अधिक है, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं 360 प्लस पैंतालीस बटा में कितना, दो। इतना हम लोग क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। इससे इसमें मल्टीप्लाई कर दिए, इसको जोड़ देंगे। ठीक है, तो 360 प्लस कितना, 45 बटा में कितना, दो। इसके बाद हम लोग का ये फार्मूला क्या बनता है, देखिए 360 में जो है कि 45 बटा में दो आपका जोड़ा गया है, तो हम लोग जानते हैं कि 360 में जब जोड़ा गया है तो आपका पहले चतुर्थांश में जाएगा। अब पहले चतुर्थांश में आल पॉजिटिव होता है, सभी का चिन्ह क्या होता है, प्लस होता है। तो और देखिए सभी का चिन्ह क्या होता है, प्लस, तो प्लस तो हम लोग लगा दिए। चार महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर जो आपका लिखा गया था वहाँ पे आप लोग याद रखेंगे किस तरह से वह चारों महत्वपूर्ण तथ्य आपके क्या क्या हैं। तो 360 में 45 बटा में दो आपका जोड़ा गया है तो पहले में जाएगा, और 360 में टर्निंग की बात की जाए तो 360 में आपकी टर्निंग नहीं होती है, तो साइन का आपका साइने रह जाएगा। और इसके बाद 360 का जो है कि काम खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा 45 बटा में कितना, दो। ठीक है, अब देखिए हम लोग जो है कि फार्मूला पता है कि कास टू थीटा, किसका फार्मूला, कास टू थीटा का फार्मूला आपका होता है साइन के पदों में वन माइनस साइन स्क्वायर क्या थीटा, वन माइनस क्या होता है साइन स्क्वायर थीटा, कॉस के भी पदों में आपका होता है, लेकिन हम लोग सिर्फ साइन वाला लेना है तो cos theta, cos two theta बराबर होगा साइन में one minus two sine square theta. यदि हम लोग इससे थीटा साइन थीटा का मान निकालें तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा अंडर रूट में one minus cos two theta और डिवाइड बाई क्या कितना, दो।
ठीक है फ्रेंड्स, डिवाइड बाई आपका हुआ वन माइनस, यानी कि अंडर, ये पूरे की करनी है, पूरे की करनी में one minus cos two theta बटा में कितना आपका दो आपका हुआ, ठीक है। अब इसके बाद आगे हम लोग चलेंगे, ये आपको क्लियर हुआ। अब इसी फॉर्म पे यहाँ पर थीटा था तो यहाँ पर क्या रखा गया है, थीटा रखा गया है। उसी के अनुसार हम लोग इसको यदि तोड़ना चाहते हैं तो ये साइन थीटा के मान, यानी कि इस फार्मूले पे यदि हम लोग तोड़ते हैं तो ये आपका होगा अंडर रूट में one minus cos two multiply theta. यहाँ पर थीटा था तो थीटा रखा गया है, यहाँ पर 45 बटा में कितना है दो, तो यहाँ पर हो जाएगा 45 बटा में दो, पूरे का बटा कितना दो, दो से दो क्या हुआ कट गया, तो ये अंडर रूट में हो जाएगा वन माइनस कॉस कितना हो जाएगा 45 डिग्री और डिवाइड बाई कितना दो। यहाँ से हम लोग मान पुट कर सकते हैं, अंडर रूट में आपका हो जाएगा वन माइनस कॉस पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है आपका होता है one my one by under root में कितना टू और पूरे का बाटा कितना दो। तो आपका ये हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, अंडर रूट से इसमें गुणा कर देंगे तो अंडर रूट दो और माइनस कितना वन डिवाइड बाई दो अंडर रूट कितना दो, क्योंकि दो इसके साथ चला जाएगा, पूरे का बट्टा लगेगा तो। तो ये रहा आपका क्या आंसर। तो ऑप्शन की बात की जाए तो ऑप्शन हम लोग चेक करेंगे तो ऑप्शन आपका है, आपका दिया है under root two minus one divide by two under root two, यानी कि ये पूरे की करनी है। तो हम लोग को ऑप्शन में जो है कि पूरे की करनी किसी में भी नहीं है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, इनमें से कोई नहीं। आपका जो है कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा मेरे प्यारे दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा, इनमें से कोई नहीं। कोई भी आपका ऑप्शन ऐसा नहीं है जो पूरे की करनी आपका हो, करनी में दो माइनस वन बटा में दो करनी में दो, यानी कि इनमें से आपका कोई नहीं है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। तो उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आया। वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर करते रहिए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर दो को। कर रहे कि कास सत्रह पाई बटा में दो माइनस ए प्लस, दूसरे कोष्टक में है कास तेरह पाई बटा में दो प्लस ए और प्लस साइन पंद्रह पाई माइनस ए और प्लस है साइन माइनस ए, ठीक है। इसका पूछ रहा है कि मान आपका क्या होगा, जो कि आपका ऑप्शन भी चार आपके ऑप्शन दिए गए हैं, जो, जो कि आपसे पूछा गया था पॉलिटेक्निक में 2010 में। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग सबसे पहले याद रखेंगे कि ये जो सत्रह पाई बटा में दो है, हम लोग को इसको दो खंडों में तोड़ना है। कितने खंडों में? दो खंडों में। तो कैसे टूटेगा जरा वो देखिए। ये हो जाएगा कॉस सत्रह पाई को हम लोग लिख सकते हैं पहले पाई बाई टू और माइनस कितना ए, पहले तो हम लोग इतना लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए पाई बाई टू एक अलग हो गया, पाई बाई टू है, लेकिन हम लोग को सत्रह चाहिए, सत्रह पाई चाहिए ना। तो यहाँ पर यदि हम लोग आठ पाई कर दें, आठ पाई प्लस में कर दें, देखिए इस तरह से यदि हम लोग लिख दें, देखिए कैसे, आठ पाई प्लस पाई बाई कितना दो, ठीक है।
अब कैसे इस तरह से लिख सकते हैं, दो से सत्रह को डिवाइड कर दीजिए, दो आठ सोलह, आठ बार भाग जाएगी, पाई है तो पाई लगा दीजिए, प्लस पाई बाई क्या कर दीजिए दो, क्योंकि एक पाई बच रहा है तो पाई बाई कितना हो जाएगा दो। समझ में आया। अब माइनस कितना ए, इसको एक कोष्टक में ले लीजिए और प्लस यहाँ पर नहीं है तो मझला कोष्टक लगा दीजिए, ठीक है, प्लस कॉस। अब इसको उसी तरह से दो से तेरह को डिवाइड करेंगे कितना होगा, दो छके बारह, यानी कि छह पाई होगा। अब प्लस एक पाई बचा हुआ है तो पाई बाई क्या होगा टू, फिर प्लस कितना ए। देखिए सेम प्रोसेस आपका वही चल रहा है, जिस तरह से पहले को हम लोग तोड़े हैं वही प्रोसेस आपका सेम इसमें भी चला है। और प्लस ये हो जाएगा साइन पंद्रह है ना, पंद्रह पाई है ना, तो पंद्रह पाई को क्या लिख सकते हैं, चौदह पाई और प्लस क्या पाई लिख सकते हैं, चौदह एक पंद्रह हो जाएगा और माइनस ए, फिर इसको एक कोष्टक में ले लीजिए और इसको मझला कोष्टक में बंद कर दीजिए, आप प्लस ये हो जाएगा साइन माइनस ए, ठीक है इतना। अब देखिए फार्मूला आपका होता है, क्या होता है, देखिए फार्मूला आपका होता है कि cos two n pi, two n pi plus theta हो, कॉस टू एन पाई यानी पाई में यदि मान हो टू एन पाई कितना हो वो आपका, आप प्लस थीटा हो तो यह सिर्फ बराबर होता है किसके, कॉस थीटा के आपका बराबर, सिर्फ आपका एंगल लिया जाएगा। जिस तरह से ये जो मान है इसको हम लोग इससे तुलना कर देंगे और जो ये शेष मान है आपका किससे तुलना होगा, थीटा से, तो उसी तरह से हम लोग का हो जाएगा कॉस। अब तो ये तुलना हो जाएगा, हो जाएगा तो इस फार्मूले के अनुसार ये क्या है आपका एक फार्मूला है, two n pi plus theta हो तो हम लोग सिर्फ कॉस थीटा लिख सकते हैं। तो उसी तरह से ये आपका हो जाएगा cos pi by two minus क्या ए प्लस, फिर ये हो जाएगा कॉस, उसी तरह से इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं पाई बाई टू और प्लस क्या ए लिख सकते हैं, और प्लस आपका हो जाएगा साइन, ये आपका हो जाएगा क्या, फिर उसी तरह से हम लोग लिख सकते हैं इसको पाई माइनस क्या ए और प्लस आपका हो जाएगा साइन माइनस, ठीक है, समझ में आया। चलिए यहाँ पर आपका पाई बाई टू का मतलब कितना डिग्री, नब्बे डिग्री हुआ कि नहीं हुआ, और नब्बे में से एक घटा हुआ है तो पहले में जाएगा। आप पहले में जानते हैं हम लोग सभी प्लस होता है, पहले चतुर्थांश में आपका सभी मान क्या होता है प्लस। अब कॉस नब्बे में से घटाया गया तो टर्निंग होगी, तो कॉस की टर्निंग क्या हो जाएगी साइन। अब पहले में सभी प्लस होता है तो साइन आपका क्या ए प्लस, फिर ये भी पाई बाई टू का मतलब नब्बे डिग्री हुआ और नब्बे डिग्री में ए जोड़ा गया है तो आपका दूसरे में जाएगा। नब्बे डिग्री में ए यानी थीटा एंगल यदि जोड़ दिया जाए या एक डिग्री भी यदि जोड़ा जाता है तो आपका दूसरे में चला जाएगा, और दूसरे में कॉस आपका क्या होता है माइनस होता है, और नब्बे में टर्निंग होती है तो कॉस की टर्निंग क्या हो जाएगी साइन, ठीक है, साइन कितना ए और प्लस, इसी तरह से नब्बे में से ए घटाया गया है तो आपका पहले में जाएगा, और पहले में सभी प्लस और नब्बे में टर्निंग होती है तो साइन की टर्निंग क्या हो जाएगी कॉस ए। अब ये देखिए साइन माइनस ए, तो फार्मूला हम लोग को बनता है कि साइन माइनस थीटा हो तो आपका होता है क्या माइनस साइन थीटा आपका होता है, उसी तरह से ये हो जाएगा क्या माइनस साइन ए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कॉस की टर्निंग साइन हो गई, कॉस की टर्निंग साइन, यहाँ पर भी कॉस की टर्निंग साइन और साइन की टर्निंग कॉस, लेकिन यहाँ पर मिस्टेक है, साइन पाई माइनस से है ना, पाई का मतलब 180 डिग्री हुआ, मिस्टेक हो गया है। ये क्या है 180, पाई मतलब 180 ना, पाई बाई टू रहता तब तो 90 होता, तो यहाँ पर 180 है तो 180 में टर्निंग नहीं होगी तो ये साइन का क्या रह जाएगा, साइन ही रह जाएगा, ठीक है। और 180 में से एक हटाया गया तो आपका दूसरे में जाएगा, 180 इसमें से मान यदि कम होता है 180 से तो आपका दूसरे में जाता है, और दूसरे में साइन क्या होता है प्लस, और ये आपका ठीक है। अब इससे ये कट जाएगा और इससे क्या ये, तो आपका कितना मिल गया फ्रेंड्स, आपका शून्य। कितना हुआ शून्य। हम लोग का टोटल मान कितना हुआ जीरो हुआ, जो कि आपका ऑप्शन नंबर की बात की जाए तो option number D, option number D आपका करेक्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। आपको सिर्फ कहाँ याद, कहाँ पे जो है कि ध्यान में देना है, यहाँ पर कैसे जो है विभक्त किया जा रहा है, दो से डिवाइड किया जाए, आठ पाई हो गया है और एक पाई बच रहा है तो पाई बाई टू कर देंगे माइनस ए। अब इन दोनों को एक साथ, इन दोनों को एक साथ उसी तरह तोड़ा गया है, फिर इसको भी उसी तरह से तोड़ा गया है दो दो खंडों में, और यहाँ पर जो है आपका माइनस थीटा से लिया गया है, तो यानी कि साइन माइनस ए है तो आपका चौथे चतुर्थांश में जाता है, और चौथे में जो है कि साइन आपका माइनस होता है, तो यहाँ पर हम लिए माइनस साइन ए, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि तीन के तरफ, कि जो है क्वेश्चन नंबर तीन कैसे हल किया जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर तीन। कह रहा है कि यदि a plus B plus C बराबर 270, ठीक है, तब कह रहा है cos two A plus cos two B plus cos two C और plus four sine A into sine B into क्या साइन सी का आपका जो एक मान कितना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बस कुछ नहीं करना है, देखिए तीनों का योग कितना है 180 है, तो क्या a बराबर हम लोग ले सकते हैं 90, b बराबर भी कितना रहा होगा 90, c बराबर भी कितना रहा होगा 90, तभी तो जोड़ेंगे तो तीनों का योग आपका कितना होगा 180 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए तो यहाँ से कॉस ए का मान कितना है 90 डिग्री, तो नौ दूनी अट्ठारह, एक सौ अस्सी हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, प्लस कॉस बी से दो में गुणा करेंगे तो बी का मान 90 है, नौ दूनी अट्ठारह, ये भी हो जाएगा 180, प्लस कॉस टू गुणे सी का मान 90 है तो नौ दूनी अट्ठारह, ये भी आपका कितना हो जाएगा 180 प्लस चार साइन ए का मान कितना है 90 डिग्री इंटू साइन बी का मान कितना है 90 डिग्री इंटू साइन सी का मान कितना है 90 डिग्री, ठीक है। अब हम लोग मान पुट करते हैं, तो देखिए यहाँ पर दो तरीके से आप लोग मान फाइंड कर सकते हैं, या तो 180 को तोड़ दीजिए 90 प्लस 90 पे, इसके बाद टर्निंग भी लेकर आप हल कर सकते हैं, या आपको जो है कि मान याद है तो आप जो है कि डायरेक्ट मान भी याद रख सकते हैं। तो कॉस एक सौ अस्सी अंश का मान कितना होता है माइनस एक होता है, कॉस एक सौ अस्सी अंश का मान कितना होता है माइनस एक, और फिर कॉस एक सौ अस्सी अंश का मान माइनस एक, ठीक है। इससे अच्छा है कॉस एक सौ अस्सी, कॉस एक सौ अस्सी, कॉस एक सौ अस्सी आपका हो जाएगा थ्री कॉस एक सौ अस्सी, ठीक है। थ्री कॉस एक सौ अस्सी हुआ और कॉस एक सौ अस्सी का मान माइनस एक होगा तो गुणे सिर्फ कर दीजिए माइनस एक, समझ में आ गया। चलिए प्लस चार गुणे देखिए नब्बे नब्बे, साइन नब्बे साइन नब्बे साइन नब्बे तो एक गुणे एक गुणे एक, तीन बार होगा तो ये आपका हो जाएगा तीन एकम तीन। तीन से माइनस एक में गुणा माइनस तीन होगा और ये हो जाएगा प्लस चार एकम चार एकम चार एकम चार एकम चार बराबर कितना हुआ एक। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका जो है कि एक करेक्ट, एक जो है आपका जो भी होगा एक का आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी आपका करेक्ट है। आंसर हम लोग कितना फाइंड हुआ, एक, और एक में जो है कि आपका ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, कितना है वन। ठीक है, तो ये आपका जो है क्वेश्चन नंबर तीन रहा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग चार की तरफ। तो चलिए फ्रेंड्स प्रश्न नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि जब cos theta plus sine theta का महत्तम मान होगा, यानी कि जब cos theta plus sine theta का मान महत्तम होगा तो थीटा का मान कितना होता है। देखिए ये एक प्रतिबंध होता है कि जब cos theta और प्लस साइन थीटा का यदि महत्तम मान, ठीक है, जब ये महत्तम मान होते हैं तो उस समय महत्तम मान तभी हो सकते हैं जब थीटा का मान कितना हो, 45 डिग्री। यानी कि जब महत्तम मान आपका होता है तो इसका मतलब यह हुआ कि थीटा का मान कितना रहा होगा, 45 डिग्री रहा होगा, क्योंकि sine theta plus cos theta plus sine theta का मान महत्तम तभी होगा जब थीटा का मान हम लोग कितना पुट करते हैं, यदि 45 डिग्री पुट करते हैं तो आपका यह महत्तम मान कहलाता है, जो कि हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी कि ये समझ में आया। आप लोग इसको याद रखेंगे कि यदि कॉस और साइन का यदि महत्तम मान कहता है तो थीटा का मान 45 डिग्री पुट करेंगे। ठीक है, यानी थीटा का मान 45 डिग्री पर आपका कॉस और साइन का का यानी कि कॉस थीटा और प्लस साइन थीटा का महत्तम मान होता है थीटा का मान कितना रखने पर, 45 डिग्री पर। ठीक है, उम्मीद होगी कि ये समझ में आया। चलिए हम लोग बढ़ चलते हैं प्रश्न नंबर पाँच की तरफ। तो प्रश्न नंबर पाँच क्या है, जरा आप लोग ध्यान से समझेंगे। प्रश्न नंबर पाँच आपसे कह रहा है क्या, कह रहा है कि चार बटा में तीन काट स्क्वायर तीस अंश, इसके बाद दिया हुआ है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, चार बटा में तीन कॉट स्क्वायर तीस degree plus three sine square, इसके बाद साठ डिग्री है और माइनस है टू कोसेक कितना डिग्री, साठ डिग्री, और इसके बाद माइनस थ्री बाई फोर आपका है टेन स्क्वायर कितना डिग्री फ्रेंड्स, आपका तीस डिग्री है। कह रहे कि का मान बराबर है, आपका जो मान है किसके बराबर होगा, आपसे जो है कि वही आपसे पूछ रहा है कि आपका जो है कि मान किसके बराबर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो हम लोग शुरू कर लेते हैं। भाई हम जो है कि एक बार जो है कि इसको मिला लेते हैं, हो सकता है कहीं गलत भी ना हो। इसके बाद थ्री साइन स्क्वायर जो है कि साठ डिग्री प्लस टू कोसेक साठ डिग्री प्लस तीन बटा माइनस है तीन बटा में चार, इसके बाद है टेन स्क्वायर तीस अंश, ठीक है। चलिए तो हम मान पुट करते हैं, चार बटा में कितना तीन गुणे कोष्टक में कॉट तीस डिग्री की बात की जाए तो अंडर रूट में थ्री होता है स्क्वायर प्लस यहाँ पर हो जाएगा थ्री साइन, सॉरी साइन कितने का साठ डिग्री की बात की जाए तो यह होता है करने में थ्री बाई क्या टू का स्क्वायर माइनस, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर मल्टीप्लाई भी लगा सकते हैं आप लोग दो, और कोसेक जो है कि साठ डिग्री का बात किया जाए तो यह होता है दो बटा कितना करनी में तीन, ठीक है, और माइनस आपका तीन बटा में चार, और टेन की बात की जाए टेन तीस डिग्री में बात की जाए तो यह होता है वन बाई अंडर रूट कितना। यहाँ पर एक चीज़ आप लोग याद रखेंगे, यहाँ पर मिसप्रिंट किया गया है, यहाँ पर कोसेक जो साठ डिग्री है ये आपका होना चाहिए कोसेक स्क्वायर साठ डिग्री। यदि कोसेक साठ डिग्री पर आप सोल्यूशन करते हैं तो इसका आंसर कुछ और आएगा। यदि आपको जो है कि आंसर से जांच करना है तो आप आंसर यदि हम लोग को फाइंड करना है तो यहाँ पर स्क्वायर करना पड़ेगा, तब जाकर जो है कि आपका ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो आपका ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर मिसप्रिंट है, यहाँ पर घात दो होना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम घात एक पर जो है कि यहाँ पर मान रखे हैं, यहाँ पर लेकिन घात कितना होना चाहिए दो, ठीक है। अब यहाँ पर घात दो आप लोग बना लेंगे। अब इसके बाद यहाँ से है चार बटा में तीन गुणे, यहाँ पर तीन हो जाएगा प्लस तीन गुणे ये हो जाएगा तीन बटा में चार माइनस दो गुणे आपका हो जाएगा दो दूनी के चार बटा में तीन, ठीक है। और ये हो जाएगा माइनस तीन बटा में चार गुणे एक बटा में कितना। अब देखिएगा तीन से तीन कट गया, ये आपका हो जाएगा चार प्लस तीन तिली के नौ बटा में चार हो जाएगा माइनस चार दूनी कितना हो जाएगा आठ बटा में तीन माइनस तीन से तीन कट गया, एक बटा में कितना हो जाएगा चार, ठीक है। अब देखिए इन सभी का क्या ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए एक ही बार, और नहीं तो इसको एक साथ हल कर दीजिए, या तो एलसीएम ले लीजिए, कितना हो जाएगा बारह, एक बारह बारह यानी बारह चौक कितना हो जाएगा अड़तालीस प्लस चार तीन बारह तीन नवा सत्ताईस और माइनस तीन चौक को बारह और चार अट्ठे बत्तीस माइनस चार तीन बारह तीन कम तीन, यहाँ पर जोड़ दीजिए ये आपका हो जाएगा पंद्रह को पाँच हासिल एक, चार दो छः और क्या सात, ये हो जाएगा माइनस तीन दो पाँच यानी कि पैंतीस हुआ बाटा में कितना बारह। यहाँ पर हम लोग घटाएंगे तो ये हो जाएगा जीरो हो जाएगा, अब ये हो जाएगा सात में से तीन घटाएंगे कितना हो जाएगा चार, बाटा में कितना बारह, ठीक है। चार से कटा दीजिए, चार तीन बारह और ये हो जाएगा दस, यानी कि दस बटा में कितना हो जाएगा तीन, यानी कि हम लोग इसको डिवाइड करें थ्री पॉइंट कुछ करके आएगा, जो कि आपका ऑप्शन क्या क्या दिया गया है जरा देखिए, करें कि दो से कम, ये तो आपका थ्री पॉइंट कुछ करके आएगा, देखिए ध्यान से देखिएगा, थ्री पॉइंट कुछ करके आएगा, थ्री थ्री करके आएगा, तो थ्री पॉइंट करके आएगा, तो ये पहला दिया है दो से कम, जो कि इनकरेक्ट है, दो से अधिक, ये आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, दो से ये मान क्या हो रहा है अधिक, तीन आया है ना, तो दो से क्या है अधिक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। लेकिन और भी ऑप्शन मिला लेते हैं, दो या दो से कम, यानी कि तीन है ना, ना दो है ना दो से कम है, इसका दो या दो से अधिक, ठीक है, दो आएगा या दो से अधिक आएगा, तब तो आपके दो ऑप्शन हो गए ना, यानी कि आपका दो मान दिया गया है तो आपका उसमें दे रहा है कि दो आएगा या तो दो से अधिक, इसमें दो कंडीशन दे रहा है तो वो आपका नहीं होगा, ठीक है, आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, दो से क्या अधिक, यानी कि जो मान है आपका दो से क्या आ रहा है अधिक, तो हम लोग का ऑप्शन नंबर क्या है बी करेक्ट है, उसमें दो प्रतिबंध दिया हुआ है, दो आएगा या तो दो से अधिक आएगा, ठीक है, तो वो आपका इनकरेक्ट होगा, आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, दो से क्या अधिक, हमेशा जो है कि आपका दो से अधिक मान ही आएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग छः की तरफ। बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर छः की तरफ, जो कि आपका है साइन 1875 डिग्री का मान होगा। आपसे पूछ रहा है कि साइन 1875 डिग्री का मान यहाँ पर लिखा गया है, यानी कि या सब पूछ रहा है कि साइन 1875 डिग्री का मान कितना होगा। हम लोग जो है कि बेसिक में वहाँ पे सब कुछ हम लोग समझे थे कि यदि आपका 360 से एंगल अधिक का हो और उससे में मान पूछता हो तो हम लोग कैसे फाइंड करेंगे। यदि आप अभी तक उसे आप नहीं देख पाए हैं तो ये आपको ये क्वेश्चन आपको समझ में आएगा नहीं, क्योंकि जब तक उसको आप समझेंगे नहीं तब तक ये भी आपको समझ में आएगा नहीं। तो अभी तक आप उसे नहीं देख पाए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप वहां से देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां पर प्रत्येक दिन का वीडियो जो है कि आपको मिलता रहेगा, वहां प्रत्येक दिन का वीडियो सेव किया गया है, ठीक है। ये आपका है 1875, जो कि आपका 360 एंगल से अधिक है। तो इसको तोड़ने का तरीका क्या है कि 360 से जब अधिक है तो 360 में भाग देंगे, किसमें, 1875 में भाग देंगे, ठीक है। अब देखिए तीन से 18 में भाग देंगे, तीन छक अठारह, जो कि आपका एंगल ये अधिक चला जाएगा, यानी कि हम लोग पांच बार ले चलेंगे। कौ बार ले चलेंगे, पांच बार ले चलेंगे तो कितना होगा देखिए, पांच सुनाई शून्य हुआ, पांच छह के तीस को शून्य हासिल तीन हुआ क्या, ठीक है। इसके बाद पाँच तीन पंद्रह तीन कितना हो गया, अठारह हो गया, ये आपका कितना हुआ पचहत्तर। लिखने का तरीका क्या है देखिए, साइन आपका भाग का बार गई है पांच बार, किससे भाग दिए है 360 से, बचा हुआ है शेष कितना पचहत्तर। तो अब देखिए जब और भाग गई है उससे आपको लेना देना नहीं है, ठीक है। आप यहाँ से अगले स्टेप में छोड़ भी सकते हैं। हम लोग लेना है 360 और प्लस क्या 45, तो हम लोग एक स्टेप बढ़ा लेते हैं, साइन 360 और प्लस कितना पचहत्तर। ये हम लोग को जो है कि तोड़ने की बात है, ये इससे तोड़ देंगे हम लोग और इसके बाद ऐसे हम लोग लिखेंगे, ठीक है।
अब देखिए 360 में 75 जोड़ा गया है तो 360 से एंगल अधिक होता है तो आपका पहले चतुर्थांश में जाता है। हम जानते हैं कि पहले चतुर्थांश में सभी प्लस होते हैं, ठीक है। और 360 की बात की जाए टर्निंग नो टर्निंग की, तो इसमें आपकी टर्निंग होती नहीं है, तो 360 में टर्निंग होगा नहीं तो आपका साइन का साइन रह जाएगा कितना डिग्री, 75 डिग्री। और साइन 75 डिग्री का मान आपका कितना होता है, आपका होता है अंडर रूट में three plus one divide by आपका हो जाएगा दो अंडर रूट कितना, दो। यानी कि जो है आपको महत्वपूर्ण तथ्य जो स्क्रीन पर दिखाया गया स्टार्टिंग पीरियड में, वहां पे जो है कि सब यानी कि साइन पचहत्तर डिग्री का मान वहां पे आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है, वहां से आप देख सकते हैं, या आप यहाँ पर याद रखिए साइन पचहत्तर डिग्री का मान आपका इतना होता है। और नहीं है फ्रेंड्स तो आप यदि हल करना चाहते हैं, हल करके जो है कि निकालना चाहते हैं साइन पचहत्तर डिग्री का मान, तो आप इसे तोड़ सकते हैं साइन पैंतालीस प्लस क्या तीस, तोड़ करके सोल्यूशन करेंगे और इसको तोड़ेंगे साइन ए प्लस किस पे, साइन बी पे। थोड़ा प्रोसेस आपका ज़्यादा बढ़ जाएगा और फिर मान रख करके आपको सोल्यूशन करना पड़ेगा। इससे आपको अच्छा है कि आप याद रखेंगे कि साइन पचहत्तर डिग्री का मान जो है कितना होता है। तो ये आपका रहा जो कि हम लोग का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है फ्रेंड्स, मेरे प्यारे दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है आपका ए आपका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करते जाइएगा। बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं प्रश्न नंबर सात को। सेम प्रोसेस आपका वही है, सॉल्यूशन आप खुद कर सकते हैं। देखिए कह रहे हैं कि टेन माइनस पंद्रह सौ साठ, टेन माइनस पंद्रह सौ साठ का कह रहा है कि मान होगा, ठीक है फ्रेंड। चलिए आते हैं यहाँ पे टेन माइनस पंद्रह सौ साठ। तो देखिए पहले आप देखिए माइनस यानी टेन माइनस थीटा बराबर होता है। देखिए जब एंगल आपका माइनस कर दिया गया है तो इसका मतलब कि आपका क्लॉकवाइज चलने लगा, और यदि प्लस में रहता तो आपका एंटी क्लॉकवाइज चलता, ठीक है। और माइनस में है, सॉरी हाँ ठीक है, माइनस में यदि है तो क्लॉकवाइज चलेगा और प्लस में होगा तो एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये एंगल आपका माइनस में है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, और एंटी क्लॉकवाइज चलेगा तो ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, ठीक है। तो थीटा है तो आपका चतुर्थ में पड़ेगा, और चतुर्थ में जो है कॉस और सेक आपका सिर्फ प्लस होते हैं और टेन का है माइनस, यानी कि टेन आपका क्या थीटा। यानी कि सिर्फ फ्रेंड्स आप लोग ज्यादा कुछ नहीं, सिर्फ ये याद रखिएगा कि टेन माइनस थीटा बराबर आपका होता है क्या, माइनस टेन थीटा। और माइनस क्यों होता है, क्योंकि चौथे में जो होता है आपका सिर्फ कॉस और सेक प्लस होता है, बाकी सभी माइनस, ठीक है, क्योंकि माइनस एंगल है ना तो आपका क्लॉकवाइज चलेगा। यहां पर आते हैं वही प्रोसेस, तो ये हो जाएगा माइनस टेन पंद्रह साठ होगा कि नहीं होगा। इसके बाद हम लोग देखिए 360 से अधिक है, ये माइनस है तो माइनस आप रखेंगे, ठीक है। 360 से एंगल आपका क्या है, अधिक है, तो 360 से हम लोग क्या करेंगे, इसमें फिर डिवाइड करेंगे, वही प्रोसेस सेम आपका चल रहा है, ठीक है। तो आपका कब बार हो जाएगा, चार बार, तीन पच्चीस पंद्रह, पांच बार ले चलें क्या, तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा, यानी कि अधिक हो जाएगा, चार बार कीजिए, चार सुनाई शून्य, चार छः के चौबीस को चार, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, और यहाँ से हो जाएगा चार तीन बारह, बारह दो कितना हो जाएगा चौदह, यानी कि जीरो हो जाएगा, दो हो जाएगा एक, एक सौ कितना मिला बीस। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं टेन चार गुणे तीन सौ साठ प्लस एक सौ क्या बीस। यहाँ से हम लोग का ये चार से मतलब है नहीं, विखंडित कर दिया गया, तो ये आपका हो जाएगा टेन तीन सौ साठ प्लस एक सौ बीस। अब तीन सौ साठ में एक सौ बीस जोड़ा गया है, ठीक है, तो ये जोड़ने यानी कि तीन सौ साठ में यदि थीटा एंगल भी जोड़ा जाता है तो आपका पहले में जाता है, और पहले में आपका जो है तीन सौ साठ है, टर्निंग होगी नहीं तो आपका हो जाएगा माइनस। अब पहले में सभी क्या प्लस होते हैं, तो आपका हो जाएगा टेन एक सौ बीस डिग्री। और फिर नहीं है तो 120 डिग्री को आप तोड़ भी सकते हैं, यानी कि 90 प्लस क्या 30 पे तोड़कर निकाल सकते हैं। यहाँ से हम लोग का मान खुद होता है माइनस एक सौ बीस का मान आपको याद रखना पड़ेगा, अंडर रूट कितना होता है थ्री, अंडर रूट थ्री तो इक्वल टू माइनस माइनस में प्लस हो जाएगा क्या, यानी कि अंडर रूट क्या थ्री। यहाँ से आप विखंडित करके भी तोड़ सकते हैं, यानी कि इसको टेन आप ऐसे भी लिख सकते हैं, टेन नब्बे प्लस तीस भी आप करके क्या निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो स्टेप बढ़ेगा, इससे अच्छा है कि टेन एक सौ बीस डिग्री का मान होता है माइनस अंडर रूट थ्री, तो यहाँ से माइनस से माइनस में गुणा प्लस, यानी कि आपका आया अंडर रूट थ्री, जो कि हम लोग का आंसर जो है आपका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग आठ की तरफ कि क्वेश्चन नंबर आठ का सोल्यूशन जो है कैसे किया जाएगा, ठीक है। शुरू करते हैं प्रश्न नंबर आठ। कह रहा है कि कास कोष्टक में माइनस पच्चीस दो सौ पच्चीस डिग्री, कास माइनस दो सौ पच्चीस डिग्री, साइन एक सौ पैंतीस डिग्री, काट एक सौ बीस डिग्री, बटा में टेन एक सौ पैंतीस डिग्री, एक सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह डिग्री और सेक जो है सात सौ पचास डिग्री। कह रहा है कि का मान कितना होगा, जो कि आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, ठीक है। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पे। यहाँ पर पहले हम लोग तोड़ते चलेंगे डायरेक्ट, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप यदि समझते हैं तो आपका जो है कि वीडियो लंबा होगा ही, तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझेंगे, हो सकता है शायद समझ में ना आए। यहाँ पर कॉस माइनस में है ना, तो हम लोग जानते हैं कि कॉस माइनस थीटा है तो आपका चौथे में जाएगा, तो बराबर आपका क्या हो जाएगा कॉस थीटा, प्लस में हो जाता है। क्यों? क्योंकि चौथे में आपका कॉस और सेक आपका प्लस होता है ना, तो चौथे में वो पड़ेगा तो आपका प्लस यानी कॉस थीटा हो जाएगा। तो ये आपका माइनस है तो आपका हो जाएगा सिर्फ कॉस 225 डिग्री, ठीक है। तो अब इसको हम लोग तोड़ लेते हैं, कॉस ये माइनस वाला तो प्लस हो गया ना उसके अनुसार। अब 225 को क्या 225 है तो 225 चौथे चतुर्थांश में यहाँ पर पहले मैं समझा दे रहा हूँ, जीरो नब्बे एक सौ अस्सी, ठीक है, दो सौ सत्तर और तीन सौ क्या साठ, एक सौ अस्सी दो सौ सत्तर के बीच का एंगल हो तो आपका ये तृतीय चतुर्थांश है, ठीक है, तीसरे चतुर्थांश में पड़ेगा। तो 225 है ना तो आपका तीसरे में पड़ेगा, तो 180 में जोड़ेंगे तो आपका तीसरे में जाएगा। तो हम लोग 180 से ले सकते हैं और नहीं है तो आप 270 से घटा भी सकते हैं, दोनों तरीकों से आप लोग फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग 180 से ले रहे हैं, आप प्लस 180 में कितना जोड़ेंगे कि 225 आपका होगा, तो कितना जोड़ना पड़ेगा 45।
ठीक है, क्योंकि जीरो पाँच पाँच हो जाएगा, आठ चार बारह को दो हासिल एक, एक और एक क्या दो, दो सौ पच्चीस हो जा रहा है ना। अब देखिए इंटू साइन, और फिर 135 को क्या लिख सकते हैं, 135 है ना, तो 180 से कम है लेकिन 90 से अधिक, तो 90 में जोड़ दीजिए, ये हो जाएगा 90 प्लस 90 में कितना जोड़ेंगे कि 135 हो जाएगा 45 डिग्री, ठीक है, इंटू ये कॉस 120 का आप डायरेक्ट मान भी रख सकते हैं या तोड़कर भी हम लोग फाइंड कर सकते हैं। ये आपका हो जाएगा कॉस, आपका हो जाएगा 90 प्लस कितना 30, ठीक है। अब यहाँ से पूरे का डिवाइड होगा टेन तीन सौ पंद्रह है ना, टेन कितना है 315, तो टेन तीन सौ पंद्रह है तो 360 से कम है लेकिन 270 से क्या है अधिक, तो 270 से यदि जोड़ते हैं तो आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये आपका हो जाएगा 270 प्लस कितना 45 हो जाएगा क्या, देखिए जोड़कर भी देख लेंगे हम लोग का सही आ रहा है या नहीं। पाँच हो जाएगा, सात चार ग्यारह के एक होगा, दो और एक कितना तीन, ठीक है, साइन ये आपका हो जाएगा सेक। और जरा इसको देखिए 360 से ये अधिक है तो फिर डिवाइड वाली प्रक्रिया चालू हो जाएगी, ठीक है, तो डिवाइड हम लोग करके यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। तो दो सौ, सात सौ पचास है तो 360 से क्या है अधिक, तो 750 को डिवाइड करके मैं दिखा दे रहा हूँ, तो यह हो जाएगा तीन दूनी के छः, यानी कि जीरो हो जाएगा, दो छः के बारह को दो हासिल एक हुआ क्या, दो तीन छः और एक कितना सात, तो यह हो जाएगा जीरो तीन, यानी कि दो गुणे तीन सौ साठ और प्लस कितना तीस। तो क्या लिखेंगे हम लोग, कैसे लिखेंगे इसके बाद देखिए, दो गुणे दो बार भाग गई है, कितने से भाग दिए हैं तीन सौ साठ, शेष कितना बचा है तीस, ठीक है। तो जब भाग गई है जब इससे हमको लेना देना नहीं है, सिर्फ आपको अब लेना है 360 प्लस क्या 30, तो हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं 360 प्लस क्या 30। यदि आप इसको भी लिखना चाहते हैं तो दो स्टेप आपका बढ़ेगा, ठीक है, तो प्रोसेस बढ़ेगा ही। यहाँ पर आइए चतुर्थांश के नियम से चलते हैं, 180 में 45, 180 में 45 जोड़ा गया तो तीसरे में जा रहा था, और तीसरे में कास प्लस होता है माइनस, तीसरे में आपका सिर्फ आपका क्या टेन थीटा और कॉट थीटा आपका क्या होता है प्लस होता है, बाकी सभी माइनस। तो ये आपका कॉस है तो आपका माइनस हो जाएगा, और 180 में टर्निंग नहीं होती है तो आपका क्या होगा कॉस, कितना डिग्री 45 डिग्री इंटू नब्बे प्लस पैंतालीस दूसरे में जाएगा। और टर्निंग की बात की जाए तो टर्निंग होगी, पहले चिन्ह की बात की जाए ना, तो दूसरे में साइन प्लस होता है या माइनस, प्लस होता है, नब्बे है तो नब्बे में टर्निंग की बात की जाए तो टर्निंग यानी कि जब ये चैप्टर स्टार्ट किया गया था तो बेसिक में आपको सब कुछ बताया गया था, महत्वपूर्ण तथ्य आपके जो है कि पांच थे, पांचों को आप याद रखेंगे तभी यहाँ पे जो है कि मान आप रख सकते हैं, नहीं तो ऐसे नहीं आप रख पाएंगे। टर्निंग होगी तो साइन की टर्निंग क्या हो जाएगी कॉस, साइन है, साइन दूसरे में माइनस सॉरी प्लस होता है तो साइन का प्लस यहाँ पर रहेगा। अब टर्निंग होने के बाद जो आता है उससे लेना देना नहीं है, ये नहीं कि कास हो गया तो कास आपका माइनस होता है, वैसे नहीं, जो आपका पहले मौजूद है मान उसी का चिन्ह आप लोग रखेंगे, तो साइन प्लस होता है तो प्लस से रखेंगे, और टर्निंग होने के बाद आपका कास मिला तो वो कास से रहेगा, और ये क्या हो जाएगा पैंतालीस इंटू फिर नब्बे, ये कास आ गया ना, कास है तो माइनस होगा ना, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, नब्बे प्लस तीस है ठीक है, तो नब्बे प्लस तीस है तो आपका दूसरे में बढ़ेगा, दूसरे में कास क्या होता है, माइनस होता है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो ये आपका प्लस हो गया। तो इससे अच्छा है कि मैं हटा दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए कॉस कितना डिग्री, तीस डिग्री, और डिवाइड बाई आपका हो जाएगा कॉस तीस डिग्री नहीं, नब्बे में टर्निंग होती है ना, कॉस की टर्निंग क्या हो जाएगी, साइन तीस डिग्री, ठीक है। अब सेम प्रोसेस आपका यही, अब ये 270 में जोड़ा गया है तो चौथे में जाएगा, चौथे में टेन माइनस होता है, तो अब देखिए 270 में टर्निंग होती है ना, तो टेन की टर्निंग क्या हो जाएगी, कॉट 45 डिग्री होगा, ठीक है, इनटू यानी कि गुणे आप लगा दीजिए ना, नहीं ये तो गुणे सेक 360 है, 360 आपका पहले में जाएगा, टर्निंग नहीं होगी क्योंकि 360 में है, सेक पहले में आपका प्लस होता है, सभी प्लस होता है, तो आपका सेक का सेके रह जाएगा, और तीन ये कितना डिग्री है, 30 डिग्री, ठीक है। इसके बाद हम मान पुट करेंगे, ठीक है। तो कास 45 डिग्री का मान, ठीक है, कास 45 डिग्री का मान एक बटा करनी में कितना, दो, एक बटा करनी में दो, ठीक है, गुणे कॉस आ, फिर जो है कॉस 45, तो कॉस 45 डिग्री का मान वन बाई करने में कितना, दो गुणे साइन तीस डिग्री की बात की जाए तो साइन में जो है तीस डिग्री का मान आपका कितना होगा, यहाँ पर एक मिस्टेक हुआ है, यहाँ पर कास से 120 नहीं है, ठीक है, आपका जो है कॉट है, हम कॉस लिख दिए लेकिन यहाँ पर क्या है, ये कॉट है 120 डिग्री, ठीक ना, मिस्टेक हो जाता है कभी कभी होता है ऐसा, ठीक है, नहीं तो आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं कि सर गलत बता दिए, ठीक है, आप लोग याद रखेंगे यहाँ पर कॉट 100 जो है कि 20 डिग्री है, लेकिन हम कास रखे थे, ठीक ना। अब यहाँ पर वही प्रोसेस आपका सेम चलेगा, माइनस ही होगा, टर्निंग भी लिया गया है, तो कॉट की टर्निंग अब क्या हो जाएगी, तो कॉट की टर्निंग अब नब्बे में है ना कॉट, तो 120 है तो नब्बे में जोड़ा गया टर्निंग होगी, तो टेन की कॉट की टर्निंग क्या हो जाएगी आप, आपका ये टेन हो जाएगा, ठीक है, आपका प्रोसेस सेम आपका सही है, लेकिन सिर्फ टेन तीस डिग्री हो जाएगा अब, ठीक ना। और टेन जो है तीस डिग्री की बात की जाए तो टेन तीस डिग्री का मान आपका हो जाएगा एक बटा करने में कितना, तीन, ठीक है, टेन तीस डिग्री का मान आपका कितना हो जाएगा, एक बटा करनी में तीन, डिवाइड की डिवाइड बाई हो जाएगा माइनस कॉट पैंतालीस डिग्री का मान कितना, एक, और सेक तीस डिग्री का मान आपका हो जाएगा दो बटा करनी में कितना, तीन, करनी में तीन से करनी में तीन क्या हुआ, कट गया क्या, एक एक कम एक हो जाएगा, और करनी में दो से करनी में दो में गुणा करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, दो, पूरे का बटा हो जाएगा माइनस एक से दो में गुणा करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा, दो, हर एक मानेंगे इसको भिन्न को पलटेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक बटा में दो गुणे एक बटा में कितना, दो, इजकल टू हो जाएगा माइनस एक बटा में कितना, चार।
ठीक है, माइनस हुआ एक बटा में चार, जो कि हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, माइनस एक बटा में कितना, चार। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आया, ज़्यादा समय तो लगा लेकिन समझ में आ गया है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि नौ की तरफ। आपको यहाँ पर याद रखना पड़ेगा किसमें किसमें टर्निंग होती है, किसमें टर्निंग नहीं होती है, ठीक ना। पहले आप जो है कि बेसिक वाले वीडियो को आप लोग समझिए, इसके बाद इसको आप देख सकते हैं, क्योंकि जब तक उसको आप समझेंगे नहीं तब तक ये आपको क्लियर होगा नहीं। ठीक है, वहाँ पर बेसिक में पहले सब कुछ बताया गया है कैसे जो है कि हम लोग मान फाइंड करते हैं, ठीक ना। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। तो प्रश्न नंबर नौ है कि कॉस 225 माइनस साइन 210 का मान कितना होगा। कॉस 225 और माइनस साइन 210 डिग्री का मान आपको फाइंड करना है कि कितना होगा। सेम प्रोसेस जिस तरह से क्वेश्चन नंबर आठ में, क्वेश्चन नंबर सात छः में जिस तरह से विखंडित किया गया है वही प्रोसेस आपका सेम इसमें भी चलेगा। ठीक है, हम लोग विखंडित करके करेंगे तो ये आपका है कॉस 225, 225 जो है चौथे चतुर्थांश में पड़ेगा, आपका तृतीय में पड़ेगा, तृतीय में पड़ेगा तो आप लिख सकते हैं 180 प्लस 225 लाना है तो 180 में कितना जोड़ेंगे कि 225 हो जाएगा 45। ठीक है, माइनस साइन 210 डिग्री है ना, 210 डिग्री 180 में आप कितना जोड़ेंगे 210 होगा, क्योंकि 210 डिग्री जो, जो है ये भी आपका तीसरे में पड़ेगा, तो माइनस हो जाएगा कितना 30, तो आपका हो जाएगा 180 प्लस 45 है। 180 में बात करें चतुर्थांश की, चतुर्थांश का क्या है तीसरा है, दोनों का चतुर्थांश कौन है तीसरा चतुर्थांश है। अब इसके बाद बात करते हैं चिन्ह की, तो कॉस जो होता है तीसरे में, कॉस तीसरे में क्या होता है माइनस होता है। चिन्ह देख लीजिए, टर्निंग नो टर्निंग की बात करें तो 180 में टर्निंग होती नहीं है, तो कॉस का कॉस रहेगा क्या 45 डिग्री माइनस। आइए इसमें 180 माइनस है ना, 180 माइनस नहीं, 180 में 30 जोड़ेंगे तब ना आएगा 210। ठीक है, तो आपका तीसरे में भी पड़ेगा, तीसरे में जब पड़ेगा तो तीसरे में तो पड़ेगा ठीक है, लेकिन साइन तीसरे में क्या होता है आपका माइनस होता है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और टर्निंग होगी कि नहीं होगी, नहीं होगी क्योंकि 180 में टर्निंग नहीं होती है, साइन का साइन रह जाएगा कितना डिग्री 30 डिग्री। मान यहाँ पुट करते हैं माइनस कॉस 45 डिग्री का मान एक बटा अंडर रूट क्या टू, ठीक है, और प्लस साइन तीस डिग्री की बात की जाए तो वन बाई कितना दो। तो यहाँ से हम लोग एलसीएम यदि लेते हैं, क्या लेते हैं एलसीएम लेते हैं, और नहीं है तो इसका परिमेयकरण कर लीजिए, क्या कर लीजिए परिमेयकरण कर लेंगे तो यह हो जाएगा करणी में ऊपर हो जाएगा करणी में दो, करणी में दो से एक में करणी में दो होगा, करणी में दो से दो में दो, और प्लस कितना एक, ठीक है, और बटा में क्या दो, दोनों का हर सेम है तो अंश को जोड़ दीजिए तो माइनस करणी में दो प्लस वन डिवाइड बाई क्या दो, इसको सजा लीजिए नहीं है तो, तो one minus under root two divide by कितना दो, जो आपका ऑप्शन ये मिलेगा ना वही आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, तो हम लोग का ऑप्शन क्या मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए हम लोग का मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी कि ये समझ में आया, क्योंकि इसी टाइप का जो है कि आपका तीन चार क्वेश्चन आपका बता दिया गया है, यानी कि इस तरह से विखंडित करके, उम्मीद होगी कि बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ।
जो कि आपका अंतिम क्वेश्चन है इस वीडियो का, और अगले वीडियो में हम लेकर चलेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह से। अब तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे साथ नहीं जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ जाएगा ताकि समय से आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए बढ़ते हैं अंतिम क्वेश्चन जो कि आपका प्रश्न नंबर दस है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग प्रश्न नंबर दस जो कि आपका जो है कि अंतिम क्वेश्चन है। कह रहा है कि कॉस पचहत्तर डिग्री प्लस साइन पचहत्तर डिग्री का मान जो है बराबर है, किस ऑप्शन के बराबर है, जो कि आपका ऑप्शन चार दिया गया है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए तो हम लोगों को पता है कि कॉस पचहत्तर डिग्री का जो मान होता है करणी में तीन माइनस वन बाई होता है दो अंडर क्या दो। यदि आपको मान याद नहीं है, जीरो से लेकर के जो है कि नब्बे तक के जो है कि मान याद है, तो आप सिर्फ आपको करना है कि ये कॉस पचहत्तर को तोड़ देना है, पैंतालीस प्लस आपको तीस पे तोड़ना है, इसके बाद साइन ए प्लस बी या कॉस ए प्लस बी दोनों का जो है कि मान रख करके यानी फार्मूले पर जो है कि रख करके हल करना है। तो प्रोसेस आपका बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए जो है कि आप इन मानों को याद रखेंगे, ठीक है। आप मानों को क्या करेंगे, याद रखेंगे कि कॉस पचहत्तर डिग्री का मान इतना होता है प्लस, और इसका कॉस जो है कि साइन पचहत्तर डिग्री की बात की जाए तो करनी में थ्री और प्लस क्या होता है वन डिवाइड बाई क्या दो अंडर रूट दो, ठीक है ना। इसके बाद देखिए हर समान है तो अंशों को जोड़ देते हैं, तो यह हो जाएगा दो करणी में कितना दो, और अंश आपका है करणी में तीन माइनस वन प्लस करणी में तीन आप प्लस कितना वन, ये वन से वन क्या हुआ कट गया, तो करणी में तीन करणी में तीन तो आपका हो, हो जाएगा दो करणी में कितना तीन, अब बाटा में दो करणी में कितना दो, ये आपका दो से दो क्या हुआ कट गया, तो जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, यहाँ पर पहले हम लोग परिमेयकरण कर लेंगे, क्या कर लेंगे परिमेयकरण। तो परिमेयकरण करेंगे तो करणी में दो से नीचे गुणा कर दीजिए, करणी में दो से ऊपर, तो ये आपका हो जाएगा तीन दूनी के। अब एक बात याद रखिएगा, करणियों का गुणा आपको याद होगा कि जब करणी वाली राशि समान होती है तो उनका मल्टीप्लाई किया यानी गुणा किया जाता है तो करणी हट जाती है, और जब करणी वाली राशि असमान है तो इनका गुणा करने पर जो है कि आपस में उनका गुणा होता है यानी कि अंदर वाले मान में, तो करणी में तीन है करणी में दो, दोनों मान अलग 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 है, तो इनका गुणा हो जाएगा करणी में तीन दूनी कितना हो जाएगा छः। आप बाटा में देखिए नीचे वाला मान, नीचे वाला दोनों मान सेम है, तो जब दोनों मान सेम है तो आपकी सिर्फ करणी हटती है, ये नहीं कि आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। दो से दो में दो दूनी के चार होगा, नहीं होगा, हाँ दो दूनी के चार होगा, लेकिन वर्गमूल लेंगे तो आसानी से हट जाएगा ना। इससे अच्छा है कि आपका सिर्फ कितना हो जाएगा दो, यानी कि आपका हो गया करणी में छः बटा में कितना दो, यानी कि हम लोग का ऑप्शन की बात की जाए तो ऑप्शन नंबर सी फ्रेंड आपका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी। तो ये रहा आपका इस वीडियो का जो है कि अंतिम क्वेश्चन, और अगले वीडियो में हम लोग लेकर चलेंगे जो है कि प्रश्न नंबर ग्यारह से। और हाँ, अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें, और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि समय से आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।